Subject go में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे कि mp3 tag आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे इसका यूज़ कर सकते हैं। mp3 tag software का यूज़ करते हैं गाने पे अपने फ़ोटो लगाने के लिए, नाम लिखने के लिए और डिटेल जो है उसमें गाने में जो भी होता है उसे चेंज करने के लिए। तो आइए जानते हैं कि कैसे आप mp3 tag को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपल जो है आप सर्च कीजिए mp3 tag, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने subject go चैनल Subscribe नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए इस Subscribe बटन पर क्लिक करके Subscribe कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इससे क्या होगा, जब भी इस पर कोई नया वीडियो आएगा तो उसकी जानकारी आपको ईमेल द्वारा प्राप्त होगी और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। और अगर आपने पहले से ही Subscribe कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आइए सीखते हैं आज का अध्याय। जैसे आप डालेंगे mp3 tag तो उसके बाद जो इस, इसका जो वेबसाइट है वो डाउनलोड करने का ऑप्शन जो है आपको देगा। देखिए यहाँ पे आ गया mp3 tag download, ठीक है। तो यहाँ पे पहला जो वेबसाइट आ रहा है उस पर ही क्लिक करना है आपको और ये जो है डाउनलोड करने का ऑप्शन दे देगा आपको। तो देखिए यहाँ पे खुल गया है। अब यहाँ पे mp3 tag download करने का ऑप्शन जो है वो देखते हैं कहाँ पे है और इसको जो है डाउनलोड करना है आपको। EXE file होता है ये, ठीक है। तो आप जो है इसको डाउनलोड कर लीजिए। चलिए यहाँ पे ऊपर ही है mp3 tag setup, तो इस पे जो है क्लिक कीजिए। तो देखिए ये जो है डाउनलोड शुरू हो गया है। तो अभी ये डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद हम इसको जो है इंस्टॉल करके भी चेक करेंगे कि कैसे आप इसमें जो है किसी भी गाने का नाम या फ़ोटो जो है उसे कैसे चेंज कर सकते हैं। तो देखिए डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। चलिए इस पर डबल क्लिक करके इसे इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले रन कीजिए और उसके बाद देखिए ये जो सॉफ्टवेयर है ये नेक्स्ट करने को कहेगा आपको और इसके जो भी टर्म्स और कंडीशन है उसे जो है एग्री करना पड़ेगा। तो I agree कीजिए और उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन देता है आपको, एक पोर्टेबल और एक स्टैंडर्ड। तो आप जो है इसको स्टैंडर्ड ही रखिए और उसके बाद नेक्स्ट कीजिए और उसके बाद येस कर दीजिए। उसके बाद फिर से नेक्स्ट कीजिए और नेक्स्ट और इंस्टॉल कर लीजिए। तो अभी हम यहाँ पे जानेंगे कि कैसे आप इसमें जो है किसी भी गाने को चेंज कर सकते हैं, यानी कि उस पर फ़ोटो चेंज करेंगे आप और चाहे तो डिटेल भी चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट और फिनिश। तो देखिए mp3 tag जो है हमारे सामने आ चुका है। अब इसे ओपन करते हैं और इसमें जो है चेक करते हैं कि कैसे आप काम कर सकते हैं। तो देखिए ये ओपन हो गया। अब यहाँ पे जो है गाने का नाम लीजिए और उसे जो है यानी कि कोई भी गाना जो है सेलेक्ट करना है आपको। तो चलिए मैं गाना सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे देखिए ऐड डायरेक्टरी है और यहाँ पे जो है चेंज डायरेक्टरी है। तो ऐड के लिए यहाँ पे क्लिक कीजिए, ठीक है। और ये जो है आपको बताएगा कि कहाँ से आपको म्यूज़िक उठाना है। तो आप कंप्यूटर में कहाँ पे आपने म्यूज़िक रखा है वहाँ से उठा लीजिए। तो चलिए मैं जो यहाँ से म्यूज़िक ना लेके कोई जो है अलग सा सॉन्ग जो है उठा लेता हूँ।
ठीक है, जैसे मैं जो है ये फोल्डर है इसे ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पे सेलेक्ट फोल्डर। अब देखिए इस फोल्डर में जितने भी गाने थे वो सभी गाने आ गए। ठीक है, तो फोल्डर ही सेलेक्ट करना है आपको, सिंपल जो है फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद क्या करना है आपको, ये पूरा जो है सेलेक्ट करना है, पूरे को सेलेक्ट कीजिए। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एक जो है रिमूव टैग, तो रिमूव टैग का मतलब है कि इस गाने पे किसी ने अपना फ़ोटो या नाम लिख रखा है, पहले उसको हटाना पड़ेगा। वो हटाने के बाद ही आप जो है किसी भी गाने पे अपना फ़ोटो या अपने नेम जो भी चीज़ है उसे जो है डाल पाएंगे। तो यहाँ पे रिमूव टैग पे क्लिक कीजिए और येस कर दीजिए, तो ये जो है रिमूव हो रहा है। ठीक है, देखिए रिमूव हो जाएगा, जो भी इसमें डाटा है रिमूव हो गया। अब ये गाना जो है बिल्कुल नॉर्मल तरीके से आ गया है। अब इस पे जो है आप अपना लगा सकते हैं। लगाने के लिए क्या करना है आपको, देखिए यहाँ पे ये यहाँ पे है एक्सटेंड टैग। ठीक है, और भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखेंगे आपको, लेकिन ध्यान रखना है आपको जो भी मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ उसी पे क्लिक करना है आपको। इस पर क्लिक कीजिए और उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है फ़ोटो सेलेक्ट करना है आपको। ठीक है, तो फ़ोटो जो है यहाँ से क्लिक कीजिए और फ़ोटो लेते हैं कोई सा। चलिए मैं इसमें से जो है ये फ़ोटो ले लेता हूँ, ये रेड कलर का। ठीक है, इसे मैंने ओपन किया और उसके बाद यहाँ पे ओके कर दीजिए। तो देखिए ये जो है इस पर राइट कर रहा है। अब देखिए ओके कर दीजिए, देखिए आ गया और इस तरह से जो है फ़ोटो लगा दिया आपने। ठीक है, यहाँ पे ये लग चुका है। उसके बाद यहाँ ये सेव ऑप्शन है, सेव पे क्लिक कीजिए, ये सेव हो जाएगा। ठीक, ओके कर दीजिए। उसके बाद इसे जो है क्लोज़ कर दीजिए। अब हम जाएंगे फोल्डर में और फोल्डर में जाने के बाद हम जो है म्यूज़िक को प्ले करेंगे और चेक करेंगे कि क्या फ़ोटो सही में लग गया या नहीं लगा। तो चलिए फ़ोटो देखिए, यहाँ पे फ़ोटो जो है लग चुका है, देख सकते हैं आप म्यूज़िक पे यहाँ पे जो है फ़ोटो आ गए हैं। तो इस तरह से आप जो है फ़ोटो चेंज कर सकते हैं। अब जब भी आप इस म्यूज़िक को प्ले करेंगे, जैसे कोई सा भी म्यूज़िक ले लेते हैं हम, सिंपल ये ले लेते हैं, तो कोई भी म्यूज़िक आप प्ले करेंगे तो म्यूज़िक प्ले करने पे क्या होगा कि आपके सामने जो है ये फ़ोटो जो है दिखेगा। देखिए ये फ़ोटो है इस तरह का। तो आप देखते होंगे बहुत सारे म्यूज़िक में लोग जो है खुद के फ़ोटो या डिटेल जो भी होता है लिख के जो है लगाए रहते हैं। तो जब आप उस गाने को प्ले करते हैं, गाने सुनते हैं, तो उसका जो है यहाँ पे डिटेल आते रहता है। तो इस तरह से आप भी लगा सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे Like और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ में मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आप जो है इस सॉफ्टवेयर को और किस तरह से यूज़ करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।